तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। आज हम बात करेंगे Mahindra YUVO 575 DI tractor के बारे में। दोस्तों आज का वीडियो हमारा किसान भाइयों के लिए समर्पित है। इस वीडियो के अंदर हम इस ट्रैक्टर के ऑन रोड प्राइस क्या है, इस ट्रैक्टर की क्या-क्या खूबियां हैं, इस ट्रैक्टर के क्या-क्या फीचर्स हैं, क्या स्पेसिफिकेशन है, पूरा का पूरा आपको डिटेल में बताएंगे। तो दोस्तों Mahindra YUVO 575 DI जो ट्रैक्टर है 45 हॉर्स पावर के मेरे सामने आगे खड़ा हुआ है। ये 45 हॉर्स पावर वाला ट्रैक्टर है जिसमें आपको 4 सिलेंडर इंजन मिलता है। 2980 सीसी के आसपास इसकी क्यूबिक कैपेसिटी होती है। साथ ही इसके अंदर आपको मिलता है वाटर कूल्ड इंजन। आगे की साइड की अगर बात करें तो काफ़ी बेहतरीन आपको मजबूत यहाँ पर हैवी बम्पर मिल जाता है जो कि ट्रैक्टर की ड्राइविंग को काफ़ी स्टेबल बनाता है। हालांकि ट्रैक्टर के अगर टोटल वेट की बात करें तो 2020 किलोग्राम के आसपास इस ट्रैक्टर का पूरा वेट है, यानी कि वजन है। साथ ही इस ट्रैक्टर का काफ़ी शानदार व्हील बेस आपको मिलता है उनतीस उन्नीस सौ पच्चीस एम एम के आसपास। तो दोस्तों ये तो होगी इसकी लंबाई चौड़ाई। अब बात करते हैं हम इसकी क्लच सिस्टम की। हालांकि ये ट्रैक्टर दोस्तों सिंगल टाइप आपको क्लच के साथ में भी मिल जाता है, लेकिन हमारे सामने जो ये ट्रैक्टर है ये है डबल क्लच वाला। इसके अंदर आपको सूखा क्लच मिलता है जो कि इस ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस को काफ़ी बढ़ा देता है। यहाँ पर दोस्तों इस ट्रैक्टर की अगर हम माइलेज की बात करें तो 2.5 से लेकर के पौने तीन लीटर डीजल जो है एक घंटे के अंदर ये माइलेज मतलब ये खाने का काम करता है, यानी कि एक घंटे के अंदर इसको 2.5 से पौने तीन लीटर डीजल ही खाने में आता है, इससे ज़्यादा ये डीजल नहीं खाता है। 60 लीटर का आपको यहाँ पर डीजल टैंक मिल जाता है। अगर हम इस ट्रैक्टर के ऑन रोड प्राइस के बारे में आपको बताएं तो 6,80,000 रुपये के आसपास ऑन रोड प्राइस में आपको ये इंदौर में अवेलेबल हो जाएगा। हरसिद्धि जो देवगुराड़िया रोड पर इनका महिंद्रा का शोरूम है वहाँ पर। पीछे का अगर हम पीटीओ पावर की बात करते हैं तो 41.1 एचपी का आपको पीटीओ का पावर मिलता है। वहीं 540 आपको आरपीएम मिल जाते हैं पीटीओ के। 1500 केजी तक का वजन उठा सकती है इसकी लिफ्ट। पीछे की साइड में कई प्रकार के कनेक्शंस करने के लिए आपको यहाँ पर एडजस्टेबल, अ, जो हिंजिंग है वो मिल जाती है, यानी कि अलग-अलग होल्स मिलते हैं, आप अपनी सहूलियत के अनुसार उनका यूज कर सकते हैं। पलटी, पुलाव, ट्रॉली वगैरह तमाम सारे कनेक्शंस आप पीछे करके यूज, अ, में ले सकते हैं। पीछे काफ़ी बेहतरीन आपको इंडिकेटर्स मिलते हैं, सेम आगे की तरह मिलते हैं उसी तरह के, और एक मिलती है रिवर्स पार्किंग लाइट जो कि नाइट के समय में आपके, अ, जो पीछे की तरफ जो है रोशनी देने का काम करती है। टायर की बात करते हैं तो पीछे आपको काफ़ी शानदार आपको बेहतरीन ग्रिपिंग और मजबूत पकड़ वाले आपको यहाँ पर टायर मिलते हैं। 13 6 28 के टायर आपको पीछे मिल जाते हैं और आगे वाले जो टायर हैं वो मिलते हैं आपको 16 6 यानी कि 6 16 के टायर आपको आगे मिल जाते हैं। किसान भाई इस ट्रैक्टर के साथ में आपको 12 वोल्ट की बैटरी मिलती है 75 ए एच वाली, और अल्टरनेटर मिलता है 12 वोल्ट का 36 एम्पियर का। किसान भाई उसकी जो बैटरी है, कंपनी ने इसकी बैटरी को काफ़ी सेफली एक बॉक्स के अंदर दिया है, जिससे कि आपकी बैटरी के बॉक्स में आप ताला लगा देते हैं तो आपकी बैटरी को कभी भी कोई लेकर के नहीं जा सकता है।
इस ट्रैक्टर की आगे की साइड में जो दौड़ने की स्पीड है वो मैक्सिमम 31 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यह ट्रैक्टर आगे की साइड में दौड़ सकता है। वहीं पीछे की साइड में दौड़ने की बात करें तो लगभग 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये पीछे की साइड में भी दौड़ सकता है। तो काफ़ी बेहतरीन और फ्यूल एफिशिएंट ट्रैक्टर है, जिसके अंदर आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर्स मिलते हैं, काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर आपको पावर मिल जाती है। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करते हैं, इस ट्रैक्टर के अंदर आपको ऑयल इमर्स्ड ब्रेक्स मिलते हैं, यानी कि तेल में डूबे हुए ब्रेक मिलते हैं, जो कि ब्रेकिंग को काफ़ी अच्छा करते हैं, यानी कि स्लीपिंग वगैरह होने की वहाँ पर कोई चांसेस नहीं होते हैं। तो इस तरह के कुछ फीचर्स हैं। बात करते हैं इस ट्रैक्टर के हम पंप के बारे में, तो इसके अंदर आपको जो फ्यूल इंजेक्शन पंप है वो बॉस कंपनी का मिलता है, काफ़ी बेहतरीन और फेमस कंपनी है। साथ ही आपको मिलता है यहाँ पर सूखा फिल्टर, यानी कि ड्राई टाइप आपको इसके अंदर फिल्टर मिल जाता है। साइलेंसर काफ़ी अच्छा है, जिसको कि ऊपर की साइड में निकाला गया है। और सीटिंग की बात करते हैं, यहाँ पर आपको जो ड्राइविंग सीट मिलती है इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे की साइड में, आप अपने आराम और अपनी जो कंफर्टेबिलिटी है उसके अनुसार आप अपनी सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। दो लोगों की बैठने की व्यवस्था इसके मडगार्ड के ऊपर रहती है, जो कि हर ट्रैक्टर के अंदर होती है। बात करते हैं ऊपर चढ़ने की, तो यहाँ पर आपको फुटरेस्ट मिलता है, जिसकी सहायता से आप आसानी से ऊपर चढ़ सकते हैं। और जब आप ट्रैक्टर को चलाएं तो आपको अपने पैर वगैरह रखने के लिए भी यहाँ पे काफ़ी सारा लेग स्पेस मिल जाता है, आसानी से आप अपने ट्रैक्टर को चला सकते हैं। अब बात करते हैं इसके मेन इंफॉर्मेशन डिस्प्ले की, जिसके ऊपर आपको सारी की सारी जो ट्रैक्टर की जानकारियां हैं, जैसे कि ट्रैक्टर का टेम्परेचर कितना है, कितनी स्पीड में दौड़ रहा है, क्या फ्यूल ले रहा है वगैरह वगैरह, लाइट वाइट की तमाम सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर डिजिटल और एनालॉग रूप से किसान भाइयों शो हो जाती है। इस ट्रैक्टर को दिन रात चलाने में आप ना थकें, इसलिए कंपनी ने यहाँ पर आपको दिया है एक बेहतरीन power steering. Double acting power steering के साथ में ये स्टीयरिंग आपको मिलता है, जिसको कि आप आसानी से दिन रात चला सकते हैं। साथ ही आपके मोबाइल वगैरह को चार्ज करने की भी यहाँ पे आपको सुविधा मिल जाती है। तो 60 लीटर टैंक के साथ में आने वाला, डीजल टैंक के साथ में आने वाला Mahindra YUVO 575 DI का रिव्यू आपको कैसा लगा किसान भाइयों, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। इस ट्रैक्टर के ऊपर आपको 2 घंटे या 2 साल की वारंटी कंपनी की तरफ से मिलती है। आप इस वारंटी को और भी एक्सटेंड करवा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं और किसी ट्रैक्टर के बारे में जानकारी लेना या उसके रिव्यू के बारे में जानकारी लेना या देखना, तो उनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। एक बार आप जाकर के वहाँ पे ज़रूर चेक करिएगा, क्योंकि वहाँ पे मैंने तमाम सारे आइशर, सोनालिका, ड्यूर्ज, फार वगैरह वगैरह तमाम कंपनियों के वीडियो ऑलरेडी बनाए हुए हैं। तो दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, Usha Ki Kiran को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं नित्य नए दिन आपके काम के तमाम सारे वीडियो लेकर के आता रहता हूँ। तो बेहतरीन हेलोजन बल्ब के साथ में इसकी हेडलाइट्स मिलती हैं। Mahindra YUVO 575 DI tractor का ये था रिव्यू। तो मुझे दीजिएगा आज्ञा, फिर मिलूंगा किसी नए वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय भारत।